आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नारियल की बर्फ़ी की रेसिपी, जो कि बहुत जल्दी बन जाती है और उसको हम बिल्कुल उसके रियल फ्लेवर, रेसे वाले फ्लेवर के साथ बनाएंगे। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल lovely's recipes में। तो बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने सबसे पहले एक नारियल ले लिया है। इसकी जो ऊपर वाली ये जो स्किन लगी हुई है, इसको मैं चाकू की सहायता से निकाल दूँगी। इस तरह ये चाकू की सहायता से आसानी से निकल जाती है, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मुश्किल से पाँच मिनट में ही ये निकल जाती है। तो मैंने निकाल ली और ये पूरा पूरा वाइट पार्ट मेरा इकट्ठा हो गया है। अब मैं लूँगी एक ग्रेटर और जो मिडिल पार्ट होता है ग्रेटर का, उससे मैं इसको ग्रेट कर लूँगी। इस वाले पार्ट से मैं इसको ग्रेट कर लूँगी। इस तरह से मैं पूरा नारियल ग्रेट कर लूँगी। तो पूरा नारियल हो गया है ग्रेट। अब इसको हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसको मिक्सी से मिक्सी कर लेंगे। तो मैंने इसको देख लीजिए मिक्सी कर लिया है, एकदम फाइन इसको नहीं किया है, थोड़ा रेसे वाला इस तरह का रखा है, क्योंकि रेसे वाला रखेंगे तभी रेसे वाला टेस्ट आएगा। फाइन रख देंगे तो फिर वो रेसे वाला टेस्ट नहीं आएगा। तो गैस पर चढ़ा दिया मैंने कढ़ाई और उसमें रख रही हूँ मैं दो छोटी चम्मच घी और इसमें मैं डाल दूँगी ग्रेटेड नारियल जो मिक्सी कर लिया था हमने, और इसको मैं रोस्ट कर लूँगी। रोस्ट कर रोस्ट बस एक से दो मिनट तक कर ही करना है। पर्पज़ ये है कि इसका जो मॉइस्चर है वो रिलीज़ हो जाए, दैट्स इट, इसके अलावा कुछ नहीं। एक से दो मिनट में ही ये डन हो जाएगा। तो ये हो गया है, इसको मैंने प्लेट में निकाल लिया है। वही कढ़ाई मैंने फिर से चढ़ा दी है गैस पर और इसमें मैं डालूँगी लगभग एक कटोरी दूध। तो एक कटोरी दूध मैंने इसमें डाल दिया है और साथ ही मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच घर की मलाई। जो घर की जो मलाई होती है हमारे घर पे होती है, वो मैं दो चम्मच डालूँगी बस। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मेज़रमेंट इस बर्फ़ी का ये है कि जैसे दो कटोरी नारियल लिया है मैंने, दो कटोरी नारियल है, एक कटोरी उसमें चीनी जाएगी एंड एक कटोरी ही दूध। इस तरीके का इसमें मेज़रमेंट लेंगे तो गलती होने का कोई चांस नहीं रहेगा। तो दूध हमारा गाढ़ा हो गया है लगभग, देख लीजिए बिल्कुल गाढ़ा हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी नारियल। तो नारियल जो तैयार करके रखा था वो मैंने इसमें डाल दिया है और दूध के साथ में इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये मिक्स हो गया है, देख लीजिए दूध के साथ ये बहुत ही अच्छी तरीके से पूरी तरह से मिक्स हो गया है, दूध बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो अब इसमें मैंने डाल दी है एक कटोरी चीनी।
अब चीनी हमारी हो जाएगी लूज। सारा काम मैं ये मीडियम फ्लेम पर कर रही हूँ। चीनी देख लीजिए हमारी लूज हो गई है। चीनी का लॉजिक ये रहता है कि इसमें जब बर्फ़ी में हम चीनी डालते हैं तो उसकी जो चाशनी बनती है चीनी की, वो दो तार की हो जाए। दो तार की, दो सवा दो तार की चाशनी हो जाती है तो मतलब वो जम जाएगी बर्फ़ी। तो देख लीजिए इसने शेप होल्ड करना शुरू कर दिया है। इसी पॉइंट पर मैंने कर दिया है फ्लेम को ऑफ और इसको मैं ग्रीस की हुई प्लेट में निकाल लूँगी। शेप होल्ड करने सॉरी, शेप होल्ड करने लग जाती है, इट मीन्स बर्फ़ी हमारी डन हो जाएगी। तो प्लेट में मैंने इसको निकाल दिया है। इसकी थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकती हैं कि आपको कितनी मोटी बर्फ़ी बनानी है। चम्मच से मैं इसको अच्छी तरह से सेट कर दूंगी। बिल्कुल बहुत ही अच्छी तरीके से ये सेट हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी सेट करने में। जिस समय ये शेप होल्ड करने लगे उसी टाइम आप फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए, क्योंकि कढ़ाई गर्म है तो कुकिंग चली रही है, तो उसी में आप अलट पलट करते रहिए तो बिल्कुल, और फिर प्लेट में निकाल लीजिए। तो बर्फ़ी आपकी बिल्कुल भी टाइट नहीं होगी। और अगर गैस चलती रहती है और हम उसको चलाते रहते हैं तो क्या है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कढ़ाई में ही बर्फ़ी जमने लगती है। इसलिए जब वो शेप होल्ड करने लग जाए उसी टाइम हमको फ्लेम को कर देना है ऑफ और कढ़ाई में ही उसको चलाते रहना है। तो प्लेट में इसको देख लीजिए मैंने बहुत अच्छी तरह से सेट कर दिया है। अब गरम में ही मैं इसमें चाकू के मार्क बना दूँगी, जैसे गरम में ही बन जाएंगे तो थोड़ा जब जब ठंडा होकर हम इसमें से बर्फ़ी निकालेंगे तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बहुत आसानी से निकल जाएगी। तो हल्के हल्के से मैं इसमें मार्क बना रही हूँ चाकू से। आप चाहें तो इसमें केसर या इलायची वगैरह भी डाल सकते हैं, पर क्योंकि मुझे इसका ओरिजिनल टेस्ट चाहिए तो मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है। इसको बिल्कुल हम रियल रेसे वाले फ्लेवर के साथ बनाएंगे। थोड़े से गार्निशिंग के लिए मैं इसमें बादाम चिपका रही हूँ। बादाम को इस तरह से मैंने मतलब एक में से दो बादाम ऐसे बीच में से काट लिया था और फिर मैं कुछ बर्फ़ियों पे चिपका दूँगी। सारे पे नहीं चिपका रही हूँ, कुछ प्लेन भी रखूँगी। अब इसको हम एक घंटे के लिए ठंडा होने देंगे। एक घंटा हो गया है, यानी कि ये ठंडी हो गई हैं। अब इनको मैं प्लेट में निकाल लूँगी। चाकू की सहायता से पहले मार्क को थोड़ा गहरा कर देंगे हम, जिससे थोड़े अच्छे से निकल जाएंगे।
तो देख लीजिए बर्फ़ी हमारी चाकू की सहायता से निकल जाएगी बहुत ही आसानी से। तो देख लीजिए निकल गई है। इस तरह से मैं सारी बर्फ़ी निकाल लूँगी इसमें से। कितनी अच्छी बर्फ़ी जमी है देख लीजिए। अगर परफेक्ट मेजरमेंट के साथ की जाए तो बिल्कुल भी गलती नहीं होती है और बर्फ़ी बहुत अच्छी जम जाती है। तो देख लीजिए सारी बर्फ़ी मैंने प्लेट में निकाल ली है। एक मैं इसमें से आपको तोड़ कर भी दिखा दे रही हूँ, देख लीजिए। तो 15 से 20 मिनट में ही ये बर्फ़ी हमारी कितनी बढ़िया fresh nariyal ki barphi बनकर के तैयार हो गई है। तो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।